नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा ही कुछ वीडियो से मैं आपको बता रहा हूं कि कुंडली देखते वक्त हमें क्या-क्या पॉइंट्स ध्यान में रखने चाहिए, और उसके सिवा कुछ लास्ट वीडियो से करीब छह सात वीडियो हो चुकी हैं, उसमें मैंने आपको ये बताया है कि अगर कोई आपके पास आता है और कोई प्रश्न पूछता है तो उस प्रश्न का उत्तर आप कैसे दें। जैसे वो पूछता है कि जी मेरा कोर्ट केस चल रहा है, उसकी हेयरिंग होगी या नहीं होगी, मैं कोर्ट केस जीतूंगा या नहीं जीतूंगा, या वो पूछता है कि पिताजी मेरे बहुत बीमार हैं, ठीक हो जाएंगे नहीं हो जाएंगे, कुछ भी क्वेश्चन पूछ सकता है वो आपसे आके, तो उसका जवाब आपने कैसे देना, वो किस तरीके से हम दे सकते हैं, गोचर कुंडली का यूज करके, डी वन चार्ट का यूज करके या चंद्रमा का यूज करके, एक वो बहुत इंपॉर्टेंट करना चीज। तो पिछली बार मैंने आपको ये तो बता दिया था कि जॉब चेंज करना हो तो कैसे पॉजिटिव जॉब मिलेगा, तो बताया था कि दस से दसवें भाव से ग्यारहवां भाव उसका लाभ भाव होता है। अगर उसमें बैठे ग्रह की दशा में या उसके स्वामी की दशा में या उसको देखने वाले ग्रह की दशा में जॉब चेंज अगर होता है इंसान का, तो वो उसको लाभ देने वाला होता है। ये भी मैंने बताया था कि अगर रोग की सीवियरिटी बहुत ज्यादा है तो वो कब तक रहेगी, जब तक डी वन चार्ट में भी अगर दशा अंतर दशानाथ का एक्सेस छह आठ है और गोचर के अंदर भी दशानाथ अंतर दशानाथ का एक्सेस छह आठ है, तो रोग की सीवियरिटी बनी रहती है। और जब वो छह आठ का एक्सेस दूर होता है गोचर कुंडली से, तब जाके वो रोग की सीवियरिटी कम हो जाती है। एक ये पॉइंट मैंने आपको बताया था कि जिस भी भाव का विचार करना हो उस भाव को लगन बना ले, उस भाव को लगन बना के विचार कीजिए तो आपको उस भाव के बहुत सी चीजें मिल जाएंगी। हम नॉर्मली देख लेते हैं कि दूसरे भाव से कुटुंब का विचार कर लेते हैं, वाणी का विचार कर लेते हैं, या दूसरे भाव से मान लिया वाणी का विचार कर ले, कर तो उसको लगन बना लिया, तो उसका दूसरा भाव वाणी से कमाया धन हो गया। तीसरा भाव वाणी से कितना पराक्रम है आपकी वाणी में, चौथा भाव वाणी से आपको कितना सुख मिलने वाला है, तो पांचवा भाव वाणी से आपको कितनी विवेक और बुद्धि मिलने वाली है, छठा भाव के वाणी की वजह से आपके साथ कितना संघर्ष हो सकता है। तो मतलब एक ही चीज का, अब यूं तो दूसरा भाव बहुत सी चीजें बताता है। आपकी जो सबसे प्रारंभिक एजुकेशन होती है, संस्कार होते हैं बच्चे के, वो वहीं से स्टार्ट होते हैं, दूसरे भाव से स्टार्ट होते हैं जो संस्कार हम दिए जाते हैं। कॉलेज में या स्कूल में जाकर जो एजुकेशन होती है वो चौथे भाव से, और जो हायर एजुकेशन होती है वो पांचवें भाव। लेकिन दूसरे भाव से हम उसके संस्कार भी देखते, कुटुंब भी देखते हैं, परिवार देखते हैं, वाणी देखते हैं। तो ये बहुत सी चीजें दूसरे भाव से हम लोग देखते हैं। तो किसी भी भाव को अगर हम लगन बनाएंगे तो उस भाव को बहुत अच्छे तरीके से स्टडी कर सकते हैं। एक गुरु जो ग्रह होता है, ये भी ध्यान रखने वाली बात है, वो हमेशा संतान कारक हो। गुरु संतान का कारक है। पहले शास्त्रों में तो पुत्र का कारक लिखा गया है इसको, लेकिन संतान का कारक मान के चलिए उसको, क्योंकि पहले जमाने में पुत्र को थोड़ा सा अहमियत दी जाती थी, लेकिन संतान का कारक गुरु। अगर गुरु कुंडली में पीड़ित है, अशुभ ग्रहों से ग्रस्त है, अशुभ ग्रहों से युत है या सूर्य से अस्त है, तो उस केस में हायर एजुकेशन में या संतान होने में परेशानी हो सकती है। तो गुरु को भी चेक कर लेना चाहिए, खास तौर से कुंडली के अंदर जब भी कुंडली कोई आपके पास आए तो उसमें गुरु को जरूर चेक कर लें कि गुरु कहीं पीड़ित तो नहीं, कहीं अस्त तो नहीं, कहीं आपका अशुभ ग्रहों के प्रभाव में तो ये जरूर चेक कर लेना। और इसी प्रकार से शुक्र भी चेक कर लेना चाहिए। पुरुष की कुंडली में खासतौर से शुक्र चेक कर लेना चाहिए कि शुक्र कहीं पीड़ित तो नहीं है। अगर शुक्र बहुत ज्यादा पीड़ित है तो संतान पैदा करने में उसको परेशानी हो सकती है। इसी प्रकार स्त्री कुंडली में चंद्र मंगल पीड़ित हैं तो संतान होने में परेशानी हो सकती है। तो ये आपको ध्यान देना बहुत जरूरी कि कुंडली किसकी देख रहे हैं आप, स्त्री कुंडली देख रहे हैं, पुरुष की कुंडली देख रहे हैं। पुरुष की कुंडली में शुक्र देख लीजिए, स्त्री कुंडली में चंद्र और मंगल देख लीजिए। इसी प्रकार जब मैचिंग कर रहे हैं विवाह के लिए तब देखिए कि अगर लड़के का शुक्र अच्छा नहीं है तो लड़की का गुरु अच्छा होना चाहिए, ये जरूर देखें। हम लोग क्या करते हैं मैचिंग में, सिर्फ अस्कुट गुण मिलान देख लेते हैं कि चलो भाई 36 में से 22 गुण मिल गए तो ठीक है। ऐसा नहीं है, 36 में से आपके 16 गुण भी मिल जाए तब भी शादी हो सकती है, बशर्ते कि आपकी और चीजें मिलें, आपकी दशा, आने वाली दशा अच्छी हो, कोई ऐसा गलत योग ना हो कुंडली में, आपकी कोई वैधव्य योग या कोई विदुर योग, इस तरह के योग ना हो, वैवाहिक जीवन आपका अच्छा रहे कुंडली के अनुसार, ये सब चीजें भी देखनी बहुत आवश्यक है। तो ये जरूर देखना है कि भाई लड़के की कुंडली है तो उसका शुक्र जरूर चेक करो, और अगर उसका शुक्र अच्छा नहीं है तो लड़की वो सिलेक्ट करनी चाहिए जिसका गुरु अच्छा, ये ध्यान रखें क्योंकि गुरु पति का कारक होता है और शुक्र पत्नी का कारक। चलिए, गोचर में किस पत्रिका में क्या क्या देखना, ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट, गोचर में किस पत्रिका में क्या क्या देखना चाहिए। सिंपल है, बहुत ज्यादा उसमें वो नहीं करना है। आप गोचर में देखें कि आपका जो लगन भाव का स्वामी है लग्नेश, वो कहाँ है। कई बार क्या होता है कि आदमी कहता है कि मेरे कुछ स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव लग रहा है, तो वो उसका लग्नेश चेक कर लीजिए, गोचर में कहीं पीड़ित तो नहीं है। लग्नेश गोचर में पीड़ित हो तो स्वास्थ्य में थोड़ी बहुत ऊपर नीचे हो सकती है, परेशानी हो सकती है, तो लग्नेश भी चेक कर लीजिए। लग्नेश कहाँ है ये गोचर में चेक कीजिए। अंतरदशानाथ गोचर में कहाँ है वो चेक कीजिए। कहीं आपका अंतरदशानाथ जो आपको रिजल्ट देने वाला है वो तो पीड़ित नहीं है, तो वो चेक कर लीजिए गोचर में। गुरु और शनि कहाँ है, गुरु आशीर्वाद का कारक है, शनि काल का कारक है, समय का कारक, वो आदमी की टाइमिंग करता है, तो वो तो कहीं गोचर में पीड़ित नहीं है। गुरु ब्लेसिंग का कारक है, शनि टाइमिंग का कारक है, तो अगर शनि पीड़ित होगा तो टाइमिंग अच्छे नहीं होंगे, गुरु पीड़ित होगा तो आपको ब्लेसिंग नहीं मिल पाएगी। तो इनको भी देखना बहुत जरूरी है कि गोचर में ये कहाँ पर है, गुरु और शनि। अब ये गोचर में देखने किस चीज से, तो एक तो चंद्रमा से देखें, चंद्रमा से लिखते ही हैं कि चंद्रमा मनसो जात, चंद्रमा मन का कारक है। ऐसे तो फलदीपिका में लिखा है सर्वेशु लग्नेशु, मतलब बहुत सभी सभी प्रकार के ग्रहों को लगन बना के आप देख सकते हैं, लेकिन चंद्र का एक अलग महत्व है। लगन से भी गोचर हम देखते हैं। अभी मैं आपको आगे जब भाव चिंता वगैरह पढ़ाऊंगा तब उसमें लगन से गोचर कैसे देखते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा, चंद्र से गोचर देखते हैं वो कैसे देखते हैं वो भी बताऊंगा। लेकिन चंद्र से गोचर जरूर चेक कर लेना चाहिए। अब जानते हैं हम चंद्र से सूर्य का गोचर तीसरे छठे दसवें ग्यारहवें भाव में अच्छा होता है, जन्मकालीन चंद्र। तो सूर्य अगर तीसरे छठे दसवें ग्यारहवें भाव में है तो अच्छा है। चंद्र जन्मकालीन चंद्र से गुरु का गोचर दूसरे पांचवें सतवें सातवें नवे और ग्यारहवें भाव में अच्छा होता है। तो चेक कीजिए कि जो गुरु है उसका गोचर आपके जन्मकालीन चंद्रमा से कौन से भाव, क्या दूसरे भाव में है, क्या पांचवें में, क्या सातवें में, क्या नवे में और क्या ग्यारहवें में। अगर इनमें है तो आप कह सकते हैं कि आपको इस वक्त गुरु की ब्लेसिंग्स मिल रही, जुपिटर की ब्लेसिंग्स आपको मिल रही है। तो ये भी आपको चेक कर लेना बहुत जरूरी। इसके अलावा गोचर में आपको एक चीज और देखनी चाहिए, मतलब तरीका तो बड़ा सिंपल सा है कि जो कुंडली आपकी बनी हुई है जन्म कुंडली, उसी में कहीं थोड़ा ध्यान रख लीजिए, कहीं बहुत हल्के से नोट कर लीजिए कि जन्म कुंडली में जैसे कहीं शुक्र दे रखा है कि शुक्र तीसरे भाव में बैठा है, तो उसके वही तीसरे भाव के ऊपर नोट कर लीजिए कि गोचर में कौन सा ग्रह बैठा है तीसरे भाव में। गोचर कुंडली भी आपके लगन के अनुसार होनी चाहिए, ऐसे नहीं कि गोचर कुंडली कैसी बनी हो तो फिर तो वो गलत हो जाएगा। गोचर कुंडली भी अगर आपका लगन कन्या लगन है तो कन्या लगन ही कुंडली बना लीजिए, आपका वृषभ लगन है तो वृषभ लगन की कुंडली बना लीजिए, तो वहां चेक कीजिए। क्योंकि ये देखा गया है कि आपकी कुंडली में जहां पे शुभ ग्रह बैठे हैं, शुक्र बैठा है या बृहस्पति बैठा है या चंद्रमा बैठा बैठा है या अकेला बुध बैठा, और उनके ऊपर से पाप ग्रह का गोचर हो, मंगल का गोचर हो, शनि का गोचर हो और उनकी दशा चल रही हो, तो उनके फलों में कमी। मान लो शुक्र की दशा चल रही है और शुक्र आपकी कुंडली के दूसरे भाव में बैठा हो या पांचवें भाव में बैठा हुआ है, अच्छा बैठा हुआ है शुक्र, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन शुक्र गोचर में शुक्र के ऊपर आपका मंगल और शनि गोचर कर रहे हैं तो शुक्र को हानि होगी। शुक्र जिन भावों का स्वामी है या शुक्र जहां के फल दे रहा है उनमें गिरावट, तो वो भी देखना बहुत जरूरी है कि शुक्र कहीं पीड़ित तो नहीं, चाहे उसके ऊपर अशुभ ग्रह गोचर कर रहे हो, चाहे वो गोचर में पीड़ित हो, अशुभ ग्रहों से ग्रस्त हो, अशुभ ग्रहों से युत हो, तो ये सब चीजें देखनी बहुत आवश्यक है। अगर इन चीजों को आप देखेंगे तो आपको बहुत कुछ आइडिया हो। तो आशा करता हूं कि आपको ये समझ में कुछ क्वेश्चंस आए होंगे, ये जरूर ध्यान से देखिए। अगर आपको समझ में आए हो तो काइंडली लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और इसके अलावा नवंबर के महीने में हम लोग एक एडवांस astrology का बैच स्टार्ट करने जा रहे हैं, तो जो लोग इंटरेस्टेड हो वो दिए गए टेलीफोन नंबर पर संपर्क करके अपना नामांकन करा सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री।